तो कैसे हो मेरे भाइयों, मैं हाजिर हूँ एक और नए वीडियो के साथ। और यहाँ पे आज के इस वीडियो में जैसा कि आप लोग मेरे स्क्रीन पे यहाँ पे देख पा रहे हैं, ICICI Bank का यहाँ पे वेबसाइट है। तो यहाँ पे मैं आपको दिखाऊंगा कि जो ICICI Bank का जो User ID होता है और Password होता है उसको कैसे रिट्रीव करें या Password को कैसे रिट्रीव करें। तो यहाँ पे मैं अपना User ID भूल चुका हूँ, तो यहाँ पे देख पा रहे हैं आप लोग मेरे स्क्रीन पर। तो यहाँ से मैं आपको सिंपल और ईजी मेथड से रिट्रीव करके दिखाऊँगा। तो अगर आपके पास बैंक अकाउंट डिटेल्स है तो उससे भी हो जाएगा, डेबिट कार्ड है तो उससे भी हो जाएगा, क्रेडिट कार्ड का अगर User ID Password भूलेंगे तो आराम से उसको भी रिट्रीव कर सकते हैं। तो चलिए यहाँ पे मैं दिखाता हूँ कैसे आप अपने User ID को रिट्रीव करें। तो यहाँ पे देखिए, पहले आपको जो भी अपना ब्राउज़र यूज़ करते हैं उसे ओपन कर लें। आप अगर मोबाइल चलाते हैं या और कोई ब्राउज़र चलाते हैं तो आप उसमें भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए मैं न्यू टैब ओपन कर चुका हूँ। न्यू टैब ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे टाइप करना है ICICI net banking, ICICI। अब जैसे यहाँ पे टाइप करेंगे तो देखिए आपको जो फर्स्ट साइड देखने के लिए मिलेगा, आपको इसे ओपन करना है। अब जैसे यहाँ पे ओपन पे क्लिक करेंगे तो आपको देखिए कुछ ऐसा इंटरफेस दिखेगा। तो यहाँ पे देखिए आपको टॉप में यहाँ पे देखिए पर्सनल का ऑप्शन मिलेगा। पर्सनल के साइड में आपको देखिए यहाँ पे लॉगिन का ऑप्शन दिख रहा होगा, आपको यहाँ पे क्लिक करना है लॉगिन के ऊपर। अब यहाँ पे जैसे ही लॉगिन के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए User ID और Password का यहाँ पे मतलब पूरा यहाँ पे आ गया है। तो आपको यहाँ पे अपना User ID डालना है। अगर आपको User ID बिना User ID नहीं जानना है तो आप यहाँ पे मोबाइल नंबर के ज़रिए भी कर सकते हैं। तो फिलहाल मुझे अपना User ID चाहिए। तो यहाँ पे देखिए गेट User ID के ऊपर क्लिक करूँगा। User ID के नीचे ही आपको एक ऑप्शन दिखेगा, यहाँ पे देख पा रहे हैं गेट User ID, आपको यहाँ पे क्लिक करना है। अब जैसे यहाँ पे क्लिक करेंगे तो एक और न्यू टैब खुल जाएगा आपके जो भी ब्राउज़र यूज़ करते हैं वहाँ पे। अब यहाँ पे देखिए आपको यहाँ पे देखिए तीन स्टेप है, मतलब तीन मेथड से आप अपना चार मेथड है बेसिकली। तो ट्रैवल कार्ड बहुत ही कम ही लोग इस्तेमाल करते हैं। तो यहाँ पे देखिए क्रेडिट कार्ड का है और यहाँ पे देखिए हमारा जो सेक्शन है यहाँ पे डेबिट कार्ड और बैंक अकाउंट का है। तो यहाँ पे चलिए मेरे केस में मैं यहाँ पे डेबिट कार्ड के ज़रिए भी कर सकता हूँ। तो जैसे आप डेबिट कार्ड के ऊपर क्लिक करेंगे तो डेबिट कार्ड का ऑप्शन आ जाएगा, या बैंक अकाउंट डिटेल्स के ऊपर क्लिक करेंगे तो वो ऑप्शन आ जाएगा। तो चलिए यहाँ पे पहले मैं आपको बैंक अकाउंट डिटेल्स डाल के यहाँ पे चेक करके दिखा देता हूँ कि कैसे आपको रिट्रीव करना है। तो आपको अपना अकाउंट नंबर तो पता ही होगा, अगर नहीं पता तो आप जाके आई मोबाइल ऐप है उसमें डाउनलोड करके मतलब लॉगिन करके देख सकते हैं, नहीं तो पासबुक में भी मिल जाएगा। यहाँ पे अकाउंट नंबर डाल डाल देता हूँ। डालने के बाद मैं यहाँ पे अपना जो रजिस्टर मोबाइल नंबर है ICICI Bank से वो डाल देता हूँ यहाँ पे और कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करता हूँ। तो यहाँ पे देखिए मैं अपना अकाउंट नंबर और मोबाइल नंबर डाल चुका हूँ। उसके बाद देखिए गो के ऊपर क्लिक करता हूँ। अब जैसे यहाँ पे देखिए आप टाइप करेंगे तो यहाँ पे देखिए आपको अपना ऑथराइजेशंस के लिए मतलब ऑथराइजेशन करने के लिए, ऑथराइज़ करने के लिए यहाँ पे देखिए आपको अपना डेबिट कार्ड लेना होगा। तो डेबिट कार्ड यहाँ पे मैंडेटरी है, तो मुझे पता नहीं था ये ज़रूरी था, इसके लिए मैं फ़र्स्ट टाइम लॉगिन कर रहा हूँ। तो यहाँ पे आपके सामने मैं ये दिखा रहा हूँ। तो यहाँ पे डेबिट कार्ड के पीछे आपका यहाँ पे देखिए कुछ अल्फ़ाबेट्स दिए रहेंगे। अल्फ़ाबेट के साइड में आपको देखिए यहाँ पे नंबर लिखे रहेंगे। तो आप अपना डेबिट कार्ड निकाल लें और जो भी यहाँ पे अल्फ़ाबेट देख रहे हैं, यहाँ पे देखिए मेरे केस में बी है, जी है और के है। तो यहाँ यहाँ पे क्या नंबर है आपको यहाँ पे डालना है। तो चलिए यहाँ पे मैं डाल देता हूँ, मेरे बी की जगह पे क्या क्या है, जी की जगह पे क्या है और के की जगह पे क्या है।
अब डालने के बाद यहाँ पे देखिए आपको गो के ऊपर क्लिक करना है। अब जैसे ही गो के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए हमारा जो User ID है सक्सेसफुली यहाँ पे देख पा रहे हैं, your internet banking user ID has been sent to your registered mobile number. तो यहाँ पे मेरे रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे भेज दिया गया है। अब यहाँ पे देखिए मुझे Password रिट्रीव करना है तो आप यहीं से कर सकते हैं। नीड लॉगिन Password आप यहाँ पे क्लिक करके भी जनरेट कर सकते हैं। To customize your ICICI bank internet banking user ID click here, तो आप अपना User ID change भी कर सकते हैं। तो चलिए यहाँ पे मुझे अपना Password जनरेट करना है पहले। तो चलिए यहाँ पे मैं User ID तो मेरे मोबाइल नंबर पे आ गया है, मैसेज आ गया है। और उसके बाद देखिए Password मैं कैसे जनरेट करते हैं वो दिखाता हूँ। तो यहाँ पे देखिए आपको जनरेट नाउ के ऊपर क्लिक करना है और नहीं तो आप लॉगिन पेज पे भी जाके कर सकते हैं। तो चलिए यहाँ पे मैं जनरेट नाउ के ऊपर क्लिक करता हूँ। अब जैसे जनरेट नाउ के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए थ्री सिंपल स्टेप्स है यहाँ पे देख पा रहे हैं आप लोग। तो यहाँ पे देखिए क्लिक here to proceed के ऊपर आपको क्लिक करना है। अब जैसे यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपको अपना User ID तो पता चल ही गया होगा। अब यहाँ पे आप अपना User ID डाल दें। तो चलिए यहाँ पे मैं अपना User ID डाल देता हूँ। User ID डालने के बाद यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर डालना है। तो चलिए यहाँ पे मैं अपना मोबाइल नंबर डाल के यहाँ पे गो के ऊपर क्लिक करता हूँ। तो यहाँ पे देखिए हम आ गए नेक्स्ट पेज पे। तो यहाँ पे भी सेम प्रोसेस है। अब यहाँ पे देखिए यूनिक नंबर है, तो ये यूनिक नंबर आप जो आपका जो रजिस्टर मोबाइल नंबर है उस पर आया होगा। तो यहाँ पे बेसिकली आप इसे ओटीपी की तरह बोल सकते हैं। और यहाँ पे देखिए ग्रिड, फिर से आपको देखिए यहाँ पे डेबिट कार्ड लेना है आपको सी, एफ और जे की जगह पे क्या डिटेल्स है आप यहाँ पे डाल दें, नंबर डाल दें। तो चलिए यहाँ पे मैं अपना यूनिक नंबर यहाँ पे डाल देता हूँ। और यहाँ पे देखिए जो भी मेरा यहाँ पे देख पा रहे हैं आप लोग, एफ की जगह पे जो नंबर है, जे की जगह पे जो नंबर है, पूरा डिटेल्स फिल करने के बाद यहाँ पे देख पा रहे हैं गो के ऊपर क्लिक करता हूँ। तो यहाँ पे देखिए हमारा जो ऑथेंटिकेशन है वो सक्सेसफुल हो गया है। यहाँ पे देखिए मेरा User ID आ गया है। अब यहाँ पे देखिए मेरे को Password सेट करने का यहाँ पे पूरा यहाँ पे ऑप्शन देख पा रहे हैं आप लोग, तो आ गया है। तो न्यू Password कंफर्मेशन के लिए सेम Password एक बार और डालना है। तो यहाँ पे देखिए आप जब भी Password अपना क्रिएट करते हैं तो यहाँ पे देखिए the password can not, मतलब यहाँ पे देख पा रहे हैं एग्जाम्पल कुछ इस तरह का नहीं रहना चाहिए Password आपका। तो आपको मैं एक फॉर्मेट दे दूंगा, जैसे कि आप लोग मेरे डिस्प्ले पे देख पा रहे हैं। तो आपको कुछ इस तरह का अपना Password बनाना है। तो आप उसमें कैपिटल लेटर, स्मॉल लेटर और नंबर भी चाहें तो डाल सकते हैं। नंबर डाल दीजिए सेफ्टी के लिए कि जितना आपका Password स्ट्रांग रहेगा उतना अच्छा रहेगा। तो यहाँ पे कुछ इस मेथड से डाल सकते हैं, जैसा कि आप लोग स्क्रीन पे देख पा रहे हैं। तो चलिए यहाँ पे मैं अपना Password डाल देता हूँ। तो यहाँ पे देखिए मैं अपना Password और कंफर्मेशन के लिए एक बार और सेम Password डाल दिया हूँ। तो यहाँ पे देखिए मेरा Password है स्ट्रांग है, जैसा कि आप लोग यहाँ पे देख पा रहे हैं स्ट्रेंथ मेरा। उसके बाद देखिए आपको गो के ऊपर क्लिक करना है। तो यहाँ पे देखिए हमारा जो Password है सक्सेसफुली चेंज हो चुका है। तो जैसे कि आप लोग यहाँ पे मेरा Password यहाँ पे सॉरी Password नहीं, यहाँ पे मैसेज देख पा रहे हैं, लॉगिन Password सक्सेसफुली जनरेटेड। तो यहाँ पे देखिए नीचे आपको लॉगिन नाउ का ऑप्शन मिलेगा, तो आप यहाँ पे क्लिक कीजिए लॉगिन नाउ के ऊपर। तो आप यहाँ पे लॉगिन पेज पे चले जाएंगे। यहाँ पे देखिए तो हमारा User ID और Password दोनों हमको मिल चुका है। तो चलिए यहाँ पे मैं दोनों चीज़ डाल के लॉगिन करके आपको दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे देखिए मैं अपना User ID और Password डाल चुका हूँ। अब डालने के बाद देखिए जैसे लॉगिन पे क्लिक किया तो हम यहाँ पे देखिए अपने डैशबोर्ड पे आ गए हैं, जैसा कि आप लोग यहाँ पे देख पा रहे हैं। तो यहाँ पे आप पूरा फीचर यहाँ पे देख पाएंगे ICICI Bank का। तो ये हमारा जो User ID और Password है सक्सेसफुली रिट्रीव हो गया हूँ। मैं लॉगिन करके भी आपको दिखाया हूँ। तो आपको कुछ इस तरीके से अपना जो User ID और Password है रिट्रीव करना है। तो अगर फिर भी आपको कोई प्रॉब्लम है, डाउट है, तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ लीजिए, मैं ज़रूर उसका रिप्लाई दूंगा। सोशल मीडिया लिंक्स है उसमें मेरे को फॉलो करके बात कर सकते हैं आप। तो I hope आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी होगी। तो अगर अच्छी लगी है तो बने रहिए हमारे चैनल पे। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो ज़रूर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। तो चलिए दोस्तों, हम मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में।